So hey guys welcome back to new video. आज हम देखने वाले क्लास टेंथ का बोर्ड पेपर एसएसटी का जो थर्टी नवंबर को हुआ था। हम देखेंगे फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है डी, सेकंड क्वेश्चन का आंसर है ए, थर्ड क्वेश्चन का आंसर है ए, फोर्थ का है ए, फिफ्थ का है बी, सिक्स्थ का है ए, सेवेंथ का आंसर है सी, एट का आंसर है ए, नाइन का आंसर है सी और टेन का यहाँ पर दो टिक लगे हुए हैं, तो आप विंड को ही सजेस्ट करना क्योंकि विंड विंड से ही ज़्यादा इरोजन होता है अपनी कंट्री में, सॉइल इरोजन में। तो इलेवन का आंसर है ए एंड टेन का आंसर ए है और इलेवन का भी ए है, ट्वेल्व का आंसर बी है, थर्टीन का इधर आंसर है कम्युनिकेशन ए, थर्टीन इस थर्टीन का आंसर है कम्युनिकेशन क्योंकि ये यूनि कम्युनिकेशन ही यूनियन लिस्ट में आता है और और ट्रेड जो आता है वो स्टेट लिस्ट में आता है। ओके, then fourteen का आंसर है D, D is the answer of fourteen. Okay, then fifteen का आंसर है इंडिया, इंडिया जो बी है, फिफ्टीन का आंसर बी है, सिक्सटीन का आंसर डी है, सेवनटीन का आंसर है बी क्योंकि बिजनेस ही स्टेट लिस्ट में आता है, बाकी सारे तो आगे यूनियन लिस्ट में। ओके, एटीन का आंसर है सी, नाइनटीन का आंसर है डी, ट्वेंटी का आंसर है ए, ट्वेंटी वन का आंसर है बी, ट्वेंटी टू का आंसर है डी प्राइमरी सेक्टर, ट्वेंटी थ्री का आंसर है डी, ट्वेंटी फोर का आंसर है डी मैरिज, कॉन्करेंट लिस्ट में आता है मैरिज, ट्वेंटी एट का आंसर है, वेट ट्वेंटी एट, ट्वेंटी फाइव वाली का है, then twenty five का आंसर है ए आंसर है इसका, इधर मैंने बी लगा रखा है, गलती से हो गया था, ए आंसर है इसका। Then twenty six का डी आंसर है, then twenty seven का ए आंसर, ट्वेंटी एट का डी, ट्वेंटी नाइन का डी, थर्टी का, थर्टी का इधर डी आंसर है, थर्टी वन का ए, थर्टी टू का थर्टी टू का डी आंसर होगा, इधर मैंने गलती से ए लगा रखा है। ओके, थर्टी थ्री का ए, थर्टी फोर का ए, थर्टी फाइव का डी आंसर है। Then thirty six का, थर्टी सिक्स का ए आंसर है, थर्टी सेवन का डी, थर्टी एट का, थर्टी एट का ए आंसर है, थर्टी एट का ए आंसर है। यहाँ पर मैंने बी लगा रहा है, बी लगा रखा है क्योंकि मेरा गलत हो गया था एग्ज़ाम में। थर्टी नाइन का ए। आप है ना जहाँ पर दो है ना उन पे फोकस मत करना, जो मैं बता रहा हूँ आंसर उन पे ही फोकस करना, वही सही आंसर है। ओके, फोर्टी में ए और सी दोनों सेम आंसर, दोनों सेम ऑप्शंस आ गए। तो इसमें अगर आपने अटेम्प्ट किया है ये क्वेश्चन तो ही आपको बोनस मार्किंग मिलेगी, वरना नहीं मिलेगी। अगर आपने ए या सी के अलावा भी कुछ बी या डी में लगा रखा है तो भी आपको मार्क्स मिल जाएंगे। ओके, अगर आपने अटेम्प्ट नहीं किया होगा तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। Then forty one का ए आंसर है, then forty two का ए, then forty three का ए, then forty four का सी, then forty five का सी, then forty six का ए। Then section C पे आते हैं, फोर्टी सेवन का ए, फोर्टी एट का ए, फोर्टी नाइन का सी, फिफ्टी का इधर, फिफ्टी का इधर मैं लिंक दे दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में इस पीडीएफ की। ओके, इधर से आप टेली कर लेना। फिफ्टी का मैं बाद में बताता हूँ। और फिफ्टी वन का है बी, फिफ्टी टू का है ए, फिफ्टी थ्री का ए, फिफ्टी फोर का सी, फिफ्टी फाइव का, फिफ्टी फाइव का if which in which one of the following sector is under employment seen at the maximum, तो ये एग्रीकल्चर में ही देखा जाता है सबसे ज़्यादा अंडर एम्प्लॉयमेंट। Then fifty six का आंसर सी, then fifty seven का ए, then fifty eight का डी, then fifty nine का सी, then sixty का ए। फिफ्टी नाइन में आपको डैम लोकेट करना था, जो ये रहा, ये इधर ओडिशा में जो है डैम वो हीराकुंड डैम ही है। इधर से ही पूरी ओडिशा में जो है ना जो पावर सप्लाई, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई इधर से ही जाती है। Then आपको बी मार्क करना था, बी यानी जू, जूट, लार्जेस्ट जूट प्रोड्यूसर कौन सा स्टेट है, तो जूट प्रोड्यूसर स्टेट है वेस्ट बंगाल। तो वेस्ट बंगाल इधर West Bengal is the answer. Okay, सो ओके गाइज, 50 का आंसर है इधर लो प्रोडक्शन, डी आंसर है इसका। देन एक और क्वेश्चन है 54, 54 में जहाँ पर मैंने आपसे सी आंसर लगवाया था, इधर सी नहीं होगा, D is the answer. Agriculture library ज़्यादा है इधर। ओके, सो यहाँ पर मैंने आंसर की इधर पूरी पढ़ा दी है, एकदम आंसर की ते, आंसर की पूरी करा दी है आपको। आई होप कि आपके बोर्ड एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स आए होंगे। Be happy, be, be learning and okay. जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।